जीवन उत्सहा नियूस की आद दिन भर की दस बड़ी खबरों में आपका स्वागत है के नुमती को लेकर कौनूनी राय ली जा रही है परदेश सरकार ने पुरानी कमेट्री को बरखास कर एडीजी अभिशेख त्रिवेदि को परिक्षा कराने का जिम्ящ सौपा है 18-20 जून के बीच आएगा 12 कक्षा का परिक्षा परिनाम हिमाचल परदे स्कूल शिक्षा बोड ने 10 वी और 12 कक्षा के परिक्षा परिनाम को लेकर चल रही अफाव पर विराम लगा दिया है अभी बोड मुख्याले में रिजल्ट कमपाइलिंग का कारे चल रहा है जिसे पूरा करने में अभी समय लगेगा बोड ने साफ किया है कि अभी एक हफ़ते का समय परिनाम आने में लग सकता है पहले बारवी का परिनाम निकाला जाएगा इसके बाद दस्वी कक्षा का परिनाम निकल सकता है धरमशाला पहुँचने पर राष्टपती का गरम जोशी से स्वागत भारत के राष्टपती रामनात कोविंद आज हिमाज़त परदेश के अपने दो दिवस्य परवास पर धरमशाला पहुँचे भारतिय खेल प्रादी करन ग्राउंड धरमशाला मेराजेबार राजेंदर विश्वनात आलेकल मुख्य मंत्री जाराम ठाकरूर विधान सबादेख्ष विपनसियां परमार समाजिक न्यायवम अधिकारिता मंत्री सर्विन चोधरी सांसत किशन कपूर विधायक विशाल नहरिया धरमशारा नगर निगम के महापोर अंकार नहरिया ने मुख्य सचीव राम सुबक्सिहां, पुलिस महानी देशक संजे कुंडू, परधान सचीव समान्य परशाषन भरत खेड़ा, उपायक कांगडा डॉक्टर निपून चिंदर और पुलिस अधिक्षक कांगडा डॉक्टर खुशाल शर्मा ने उनका स्वागत किया शिमला कुड़ा उठाने आई, एमसी की गाड़ी का पुलिस ने काटा चलान राजधानी शिमला के संजोली में सुबह ही कुड़ा उठाने आई, नगर निगम की गाड़ी का पुलिस ने चलान कर दिया जिस पर सफाई कर्मी भड़क गए और चलान का विरोध करने लगे जिस पर पुलिस कर्मियों ने अंदर करने की धमकी दी वही कर्मियों ने गाड़ी वही खड़ी कर दी और कुड़ा उठाने से मना कर दिया और सभी कर्मी कठे होगे पुलिस के साथ इस दौरान बहस बाजी भी हुई करीब आदे गहंटे तक सफाई करमचारियों ने कुड़ा नहीं उठाया और हरतार पर जाने की चेतावनी भी दी खेकेदार ने मिट्टी पर की टायरिंग गुसाई लोगों ने हाथ से उखाड़ी रेणोकाजी विधानसवा में एक सड़क के चायरिंग कारे में जमकर भष्टा चार की लीपा पोती की जा रही है गुसाई लोगों के सबर का बांटूटा तो लोगों ने सड़क की हाल में हुई टायरिंग को हाथ से ही उखाड़ कर ठेकेदार और विभाग के कारनामों की पोल खोल दी मामला उजागर होने के बाद आस्थाने विधायक मीने कुमार भी मौके पर पहुंचे यह तस्वीरे रेणों का जी विधान सबक शेतर के ददाहू बिरलावाया तिरमली सड़क में टायरिंग के निर्मान कारे की है जो साब बया कर रही है कि सड़क की चायरिंग के दौरान किस तरीके से यहां ब्रष्टा चार के साथ समझोता कर यहां सड़क निर्मान में ली कार्वी के में धावी चात्रों को लैक्टॉप देने का कारें शुरू कर दिया है वहीं चार साल बाद चात्रों को लैक्टॉप देने पर कॉंग्रेस में सवाल खड़े किये हैं और इसे सरकार की नागामी करार दिया है वाचर परदेश कॉंग्रेस कमेटी के उपा धियक्ष नरे चोहान आज शिम्ला में पत्तर कारवारता करके जायराम सरकार पर हमला बोला करके हमारा जो जिना स्रिमार को बड़ा ही महत्योपूर दाहमी के जारा इजाए और वहां पर जो हमने वाले वाले टॉलिट्स जो लगाए हैं लेकि उनकी संक्या काम है तो अब एक डिसीजनुश में किया गया है कि हम एक मुबाइल वाले टॉलिट्स बहां पर जो कि उनको सुचा लेगे और किसी प्रिशानी का सामना करना पड़े उनकी साथ में विडिसेट किया गया है कि उस सक्षेत्र में जो है वो पॉलिटीन का फूर्ण हुट से प्रतिबंदीत करने जाए हैं पंजाब और दिल्ली को गर्मी में राहत पहुंचा रही माचल की बिज्रिट चल चलाती गर्मी से जूज रहे पंजाब और दिल्ली को हिमाचल बिज्ली सप्लाई दे कर राहत पहुंचा रहा है दिल्ली की दो कमपनियों सहीद पंजाब को हिमाचल परदे से बेकिंग पर रोजाना 149 लाख यूनिट बिज्ली सप्लाई दी जा रही है सर्दियों के मौसम में हिमाचल दोनों राज्यों से सप्लाई को व्या सहीत वापिस लेगा इन दिनों बिजली उत्पादर बनने के बाद भी हिमाचल सिर्फ अपनी डिमांड ही पूरी कर पा रहा है हिमाचल में पहली बार पेरा मोचर की सफल उडान प्रियाचन को लगेंगे पंक हिमाचल के मैदानिक शेत्रों में पहली बार पेरा मोचर का लुथ भी लिया जा सकेगा उना के अंदरोली में साथी खेल के लिए पहली बार सफल उडान हुई है उडान भरने के लिए धलान धार पहाडी की जरूरत पेरा मोटर में नहीं रहती है यह हिमाचल के मेदान इक्षेत्रों के लिए प्रेटिन के लिहास से बड़ी सौगात होगी गोविन सागर जील किनारे अंदरोली में भी पेरा मोटरिंग करवाने की तेयारी चल रही है